हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics. और दोस्तों यहाँ पे जो आप एक बोर्ड देख सकते हो, ये इको माइक सर्किट बोर्ड है जिसको मैंने ऑनलाइन परचेज किया है। अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं। ये जो इको माइक बोर्ड को किसी भी एम्पलीफायर में कनेक्शन करके चला सकते हो, चाहे आपका एम्पलीफायर छोटा हो या बड़ा हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये सभी एम्पलीफायर में आपका जो है काम करेगा। तो ये जो बोर्ड है दोस्तों, इसको मैं एम्पलीफायर के साथ आपको कनेक्शन करके और इसका साउंड टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा और इसमें इको क्वालिटी कैसा है और इस बोर्ड का परफॉर्मेंस कैसा है, मैं आपको सब चेक करके आपको बताऊंगा। पहले इसका वायरिंग करूंगा, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका जो माइक का साउंड क्वालिटी है कैसा है, इसमें हमिंग है कि नहीं है। बहुत सारे ऐसे माइक बोर्ड होते हैं जिसमें हमिंग का प्रॉब्लम ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पे वायरिंग से पहले हम इसके डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे हम बात करते हैं इस पोटेंशियोमीटर की। तो चार पोटेंशियोमीटर इसमें लगा हुआ है। तो यहाँ पे 47 के का जो आप पोटेंशियोमीटर देख सकते हैं, ये हमारा मेन वॉल्यूम है जो कि साउंड को कंट्रोल करेगा। उसके बाद यहाँ पे 10 के का है, ये हमारा जो है ये लेफ्ट राइट चैनल यहाँ पे बनाया गया है। हालांकि माइक जो है हमारा मोनो ही इनपुट करता है, लेकिन यहाँ पे डुअल चैनल यहाँ पे बनाया गया है, इसीलिए यहाँ पे बैलेंस का भी जो है ऑप्शन दे दिया गया है। तो और उसके बाद जो यहाँ पे इको का है और इसके बाद जो है आपका जो इको है उसको स्लो और फास्ट करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है एक अच्छा खासियत ये है कि आपको यहाँ पे डीसी से भी चलने का ऑप्शन देता है और यहाँ पे एसी से भी चलने का ऑप्शन देता है। तो यहाँ पे जो बी ए टी लिखा हुआ है, ये बैटरी से दो कनेक्टर यहाँ पे लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे प्रिंट में थोड़ा मिस्टेक हो गया है। तो इसके वजह से यहाँ पे आपको क्या करना है कि जहाँ पे ये डायोड है, ठीक है, डायोड का जो पिन आता है यहाँ पे हमारा प्लस होगा और जहाँ पे माइनस दिया गया है वहाँ पे हमें माइनस नहीं देना है, माइनस हमारा यहाँ पे होगा। ये जो आप वो पॉइंट देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि माइनस का जो यहाँ पे पॉइंट दिया गया है तो डायोड का पॉइंट इसी पे आता है, ये शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो प्रिंट में यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, तो आपको जो है माइनस यहाँ पे देना है। जो ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, तो इसका जो माइनस पॉइंट है आप खुद यहाँ पे देख सकते हैं, जो ये ग्राउंड है, ठीक है, तो इस पोटेंशियोमीटर के आपस में ये शॉर्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपका ये ग्राउंड आ जाता है, बाकी ये हमारा प्लस आ जाता है। अगर इसको ट्रांसफार्मर से देना है तो किस प्रकार से देना है, तो यहाँ पे तीन प्रिंट बने हुए हैं, ठीक है। तो तीन प्रिंट जो यहाँ पे बने हुए हैं, तो ये आपको एक साइड बॉक्स साइड जो है दिख रहा होगा, इसमें हमारा जीरो होगा और इसमें नाइन और नाइन होगा, ठीक है। तो आप इसमें नाइन जीरो नाइन का ट्रांसफार्मर 500 मिली एम्पियर, जिसको आप हाफ एम्पियर भी बोलते हो, वो आप इस पर यूज कर सकते हो।
तो ये हमारा ग्राउंड का हो जाता है, बाकी ये हमारा नाइन और नाइन का हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है सप्लाई के लिए, तो यहाँ पे बारह वोल्ट और नौ वोल्ट भी दे सकते हो। अगर एम्पियर की बात करें डीसी की, तो ये भी आप हाफ एम्पियर से एक एम्पियर तक आप यूज कर सकते हो। ट्रांसफार्मर भी जो है आप बारह जीरो बारह से लेकर नाइन जीरो नाइन तक आप यूज कर सकते हो। और एम्पियर की बात करें तो वो भी आप हाफ एम्पियर ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं, यहाँ पे आप सॉकेट देख रहे हैं तो इसमें जो तीन पिन बने हुए हैं, तो ये हमारा लेफ्ट राइट आउटपुट का है, जो कि हमारा किसी भी एम्पलीफायर में इनपुट होगा। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि बीच वाला ग्राउंड है, इसके बैक साइड में अगर हम देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पॉइंट हमारा, ये मेरा ग्राउंड है, बाकी बीच वाला और साइड वाला ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है माइक इनपुट का, तो यहाँ पे आपको जो है लगभग चार माइक इनपुट का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है देख सकते हैं, तो सबसे पहले जो है ये वाला आपका जो पॉइंट है, ये आपका जो है ग्राउंड है, बाकी यहाँ पे चार आपको होल दिखता है, तो आप इसमें जो है माइक इन कर सकते हो, जो कि यहाँ पे चार ऑप्शन देता है। सभी में जो है टेन के रेजिस्टेंस लगा के आपको जो है इसमें ऑप्शन दिया गया है, तो आप इसमें पाँच भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन चार का ही दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक हमारा मेन ग्राउंड हो जाता है और बाकी चार ऑप्शन आपको जो है माइक इनपुट के लिए मिल जाता है। तो चारों माइक को आप इसी पोटेंशियोमीटर से कंट्रोल कर सकते हो। अगर यहाँ पे जो है अगर आईसी की बात करें तो यहाँ पे जो है आईसी का नंबर मिटा दिया गया है दोनों पे, ताकि इस बोर्ड का जो है कॉपी ना कर सके, ठीक है। तो आइए इसको जो है किस प्रकार से इसमें कनेक्शन करते हैं। तो इसका जो कनेक्शन करना दोस्तों बहुत ही सिंपल है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे बैटरी का सप्लाई देना है और ट्रांसफार्मर का, तो यहाँ पे हम सिंपली बैटरी का सप्लाई का कनेक्शन कर देंगे। तो डीसी सप्लाई देने के लिए मैं यहाँ पे 12 वोल्ट का डीसी सॉकेट मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। पावर सप्लाई के लिए मैंने यहाँ पे डीसी के लिए कुछ इस प्रकार से जो है इसका कनेक्शन किया है। जो डायोड यहाँ पे लगा हुआ है तो उसका जो ये पॉइंट है इसमें हम प्लस का कनेक्शन करेंगे, तो यहाँ पे प्लस जो है चला जाता है और जो माइनस है यहाँ पे मैंने कनेक्शन किया है। तो इस प्रकार से जो माइनस और प्लस का कनेक्शन इसमें कर देना है। और यहाँ पे जो है माइक सॉकेट जो है यूज कर लूँगा। तो यहाँ पे चेक करने के लिए सिर्फ एक सॉकेट यूज कर रहा हूँ, चाहे तो आप चार यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से वायर को निकाल लेना है। आपको क्या करना है, सॉकेट का जो है ग्राउंड यहाँ से लेना है और एक पॉइंट यहाँ से लेना है, ये वाला पॉइंट आपको खाली छोड़ देना है। तो ये जो हमारा ग्राउंड है उसको हम ग्राउंड के साथ यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे।
और यहाँ जो चार चैनल है तो चारों चैनल में से आप किसी एक में इसको कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ग्राउंड जो है यहाँ पे कर दिया है और एक इस चैनल पे मैंने कर दिया है। आप यहाँ पे तीन बचे किसी में भी कर सकते हो। तो यहाँ पे माइक इनपुट हो जाता है और यहाँ पे सप्लाई का हो जाता है और यहाँ से हमारा ऑडियो आउटपुट हो जाता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, इसका साइड में हमारा ग्राउंड है और ये लेफ़्ट राइट है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको जो है हम इस एम्पलीफायर के साथ चेक करने वाले हैं। तो यहाँ पे ये जो कनेक्टर है, तो कनेक्टर में जो आप ग्रीन कलर का देख सकते हो, ये हमारा ग्राउंड आता है और बाकी ऑरेंज और व्हाइट वाला जो हमारा लेफ़्ट और राइट आता है। तो उसको मैंने यहाँ पे जो है इस कनेक्टर में कुछ इस प्रकार से जो है वायर को मैंने कनेक्ट कर दिया है ताकि मैं वायर के ज़रिए इसमें इनपुट दे सकूँ। तो यहाँ पे क्या है, ऊपर वाला हमारा ग्राउंड हो जाता है और ये हमारा लेफ़्ट और राइट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा ऑडियो आउटपुट होगा। तो ये इस प्रकार से है, इसमें कनेक्शन हो जाता है। और मैं आपको बता दूँ यहाँ पे मान लीजिए आपको कोई अदर एम्पलीफायर में कनेक्शन करना है तो उसमें तो आपका जो है ऑडियो पैनल ज़रूर ज़रूर रहता है, चाहे इस टाइप का हो या किसी और टाइप का। उसमें जो है आपका ऑक्स का ऑप्शन ज़रूर रहता है। यहाँ पे तीन आपको पॉइंट मिलता है, तो वहाँ पे आपको जो है ये तीन वायर उठा के आपको डाल देना है। तो इसका जो ग्राउंड वाला वायर है आपको इस ऑक्स के बीच वाले में डालना है, बाकी लेफ्ट और राइट है, हालांकि ये मोनो ही है, दो चैनल है, तो आपको दोनों साइड में डाल देना है। अगर आपका मॉड्यूल भी नहीं है तो जहाँ पे आपका एम्पलीफायर है, जैसे कि ये एम्पलीफायर है, तो इसका जो चैनल होगा, दो चैनल, उसमें आपको इनपुट कर देना है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट इनपुट हो जाएगा किसी पैनल के थ्रू, ठीक है। अगर आपको पैनल है तो आपको ऑक्स वाले में इनपुट देना है, अगर आपको डायरेक्ट एम्पलीफायर में ही इनपुट करना है तो आपको जहाँ ऑडियो इनपुट होता है, जैसे कि सिंपली आप इसका आउटपुट देते हो उसमें इसका इनपुट कर सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका कनेक्शन होता है। और यहाँ पे क्या करेंगे कि मेरे पास ये ऑक्स केबल है, तो यहाँ पे मैं एक लगा लूँगा इस पैनल में जो कि ऑक्स इनपुट होता है, और उसके बाद इस ऑक्स को मैं यहाँ पे लगा लूँगा जो कि ऑडियो इनपुट यहाँ से यहाँ से ऑडियो आउटपुट होगा, इसमें इनपुट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं चेक करने के लिए मैंने इस एम्पलीफायर को यूज में ले रहा हूँ। और ये जो आप एम्पलीफायर देख सकते हो, इसको मैंने खुद से असेंबल किया है। आपको जानना है कि मैंने इसको किस प्रकार से असेंबल किया है तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। ये जो एम्पलीफायर है फोर चैनल का है, ठीक है।
तो यहाँ पे इसका जो है ऑडियो इनपुट हो जाता है। अब इसमें मैं सप्लाई दूंगा, जो कि एक 12 वोल्ट का एडेप्टर है, उससे मैं इसमें पावर सप्लाई दे रहा हूँ। तो पावर सप्लाई के लिए मैं यहाँ पे इसका कनेक्टर लगा देता हूँ। और यहाँ पे माइक जो यूज़ करना है मैं आपको दिखा दूँ, ये जो डायनेमिक माइक होता है कुछ इस प्रकार का, ठीक है, यही माइक मैं इसमें यूज करने वाला हूँ। तो माइक का जो हमारा कॉर्ड है मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और उसके बाद मैं आपको एक एक ऑप्शन को चेक करके दिखाऊंगा जो हमारा पोटेंशियोमीटर है किस किस ऑप्शन के लिए काम करता है। तो यहाँ पे मैंने माइक के लिए लगा दिया है और यहाँ पे मैंने सप्लाई के लिए भी ये सॉकेट लगा दिया है। अब हम इसमें सप्लाई देते हैं और एम्पलीफायर में भी सप्लाई देते हैं ताकि मैं इसको चेक कर सकूं। ये जो एम्पलीफायर है ये भी मेरा ऑक्स मोड पे है। हेलो जी, हेलो हेलो दोस्तों, यहाँ पे जो ये हमारा इको माइक बोर्ड है बहुत अच्छा से काम कर रहा है। हेलो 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 जी, ये मेरा इको का है, अभी मैंने इको को बंद कर दिया है। हेलो हेलो, तो ये जो मेरा पोटेंशियोमीटर है दूसरा नंबर, ये मेरा इको का है, लेकिन इसके डिटेल्स में जो है इसको बैलेंस के बारे में बताया गया था, लेकिन ये मेरा इको का काम कर रहा है। हेलो हेलो, इसको बंद करने भी इको मेरा बिल्कुल कम हो जाता है। हेलो जी, हेलो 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 और हेलो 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 हेलो। ये वाला जो हमारा ऑप्शन है ये रिपीट का है। हेलो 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 हेलो, जैसे ही रिपीट का मैं बढ़ाता हूँ हमारा आवाज को जो रिपीट करने लगता है। ये बिल्कुल अभी बंद है। हेलो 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 हेलो, अभी तक जो ये रिपीट कर रहा है, तो ये रिपीट का है और ये हमारा जो है साउंड को डिले करेगा, ठीक है। हेलो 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 जी, हेलो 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 हेलो, तो इस प्रकार से ये बोर्ड हमारा काम करता है। हेलो जी, हेलो हेलो। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इस प्रकार से बोर्ड मेरा काम करता है। यहाँ पे छोटा एम्पलीफायर में मैंने इसको चेक किया है, हो सकता है कि आपको रिकॉर्ड में इसका साउंड अच्छा ना लगे, लेकिन इसका जो साउंड का परफॉर्मेंस है दोस्तों, अगर आप बड़े एम्पलीफायर में करना चाहोगे तो इसका साउंड क्वालिटी इतना भी ख़राब नहीं है कि जब आपका एम्पलीफायर में जब आप माइक यूज करोगे तो आपका साउंड ख़राब देगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा से ये बोर्ड काम करता है। तो इस प्रकार से जो है आप किसी भी एम्पलीफायर में इसका कनेक्शन कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।